बिछड़ते वक्त मेरे सारे ऐब गिनाए उसने, सोचता हूँ जब मिला था तब कौन सा हुनर था मुझ में। मुझे सांपों से डर नहीं लगता, इंसानों से लगता है, क्योंकि सांप अपने बचाव के लिए डसता है और इंसान अपने फ़ायदे के लिए। जहर के काबिल भी ना थे कुछ लोग दोस्तों, अफसोस हम उन्हें जिगर का खून पिलाते रहे। पात्र और कुपात्र में बहुत अंतर है। गाय घास खाकर भी दूध देती है और सांप दूध पीकर भी जहर ही उगलता है। कचरे में फेंकी हुई रोटियां रोज ये बयां करती है कि पेट भरते ही इंसान अपनी औकात भूल जाता है। किसी ने खूब कहा है, न मेरा एक होगा न तेरा लाख होगा, न तारीफ तेरी न मेरा मजाक होगा। गुरूर न कर शाह ए शरीर का, मेरा भी खाक होगा तेरा भी खाक होगा। जवानी से अच्छा कहीं एक बचपन हुआ करता था, जिसमें दुश्मनी के नाम पर सिर्फ एक कट्टी हुआ करता था। जुल्म के सारे हुनर हम पर यूं आजमाए गए, जुल्म भी सहा हमने और जालिम भी कहलाए गए। उठाना खुद ही पड़ता है थका और टूटा बदन अपना, क्योंकि जब तक सांसें चलती है कंधा कोई नहीं देता। ढूंढना ही है तो परवाह करने वाले को ढूंढिए, इस्तेमाल करने वाले तो खुद ही आपको ढूंढ लेंगे। शब्दों को कितनी भी समझदारी से इस्तेमाल कर लो, फिर भी सुनने वाला अपनी औकात के अनुसार ही उसका मतलब समझता है। कभी कभी सामने वाले का सच हमें भी पता होता है, लेकिन प्यार भी इतना होता है कि उसके झूठ को भी हम सच मान लेते हैं। इंसान उन चीज़ों से कम बीमार होता है जिन्हें वह खाता है, ज़्यादा बीमार वह उन चीज़ों से होता है जो उसे अंदर ही अंदर खाती रहती है। जलने और जलाने का बस इतना सा फलसफा है, फिक्र में होते हैं तो खुद जलते हैं और बेफिक्र होते हैं तो दुनिया जलाती है। अपनी गलती को स्वीकारना झाड़ू लगाने के समान है, जो थोड़ा अजीब लगता है पर स्वयं को चमकदार और साफ कर देता है। सहने वाला ही जानता है कि वो किस दर्द में है, दुनिया तो बस उसकी झूठी हंसी देखती है। जिंदगी ने सवाल बदल डाले, वक्त ने हालात बदल डाले, हम तो आज भी वही है, बस लोगों ने अपने जज्बात बदल डाले।
दिलों में वही बसते हैं जिनका मन साफ हो, क्योंकि सुई में वही धागा प्रवेश कर सकता है जिस धागे में कोई गांठ न हो। संसार में केवल मनुष्य ही एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसका जहर उसके दांतों में नहीं बल्कि बातों में है। याद रखना, वक्त कभी भी सबूत या गवाह नहीं मांगता, वो तो सीधे सजा सुनाता है। इस दुनिया का कोई रंग नहीं, कोई ढंग नहीं, पैसा पास है तो सब कुछ है, वरना कोई संग नहीं। ये मत सोचिए कि कौन कब कहाँ कितना बदल गया, बस ये सोचिए कि क्या दे गया और क्या सिखा गया। जब जिंदगी तुम्हें नया मौका दे तो पुराने गलतियों को दोहराने की गलती मत करना। सिर्फ एक वादा अपने आप से जिंदगी भर निभाना, जहां आप गलत ना हो वहां सर मत झुकाना। सत्य कभी दावा नहीं करता कि मैं सत्य हूँ, लेकिन झूठ हमेशा दावा करता है कि मैं ही सत्य हूँ। जीवन में दो काम बड़े मुश्किल है, जिस व्यक्ति से प्यार ना हो उसके साथ रहना और जिससे प्यार हो उसके बिना रहना। यहाँ तो लोगों को लहसुन और प्याज खाने से पाप लगता है, लेकिन बेईमानी, ठगी और चोरी करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। संपत्ति का उत्तराधिकारी एक से अधिक हो सकता है, लेकिन कर्म का उत्तराधिकारी केवल हम स्वयं होते हैं। हमेशा सोच समझ के बोलिए, क्योंकि बोलने से पहले शब्द आपके गुलाम होते हैं और बोलने के बाद आप शब्द के। मतलब बड़े भारी होते हैं, निकलते ही रिश्तों का वजन कम कर देते हैं। हुनर होगा तो दुनिया खुद कदर करेगी, एड़िया उठाने से किरदार ऊंचे नहीं होते। जब दिल में वहम, दिमाग में जिद और बातों में मुकाबला आ जाए तो समझ लीजिए कि रिश्तों की हार निश्चित है। लोग आईना भी ना देखते कभी, अगर आईने में चित्र की जगह चरित्र दिखाई देता। खुद से बहस करोगे तो सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे, अगर दूसरों से करोगे तो और नए सवाल खड़े हो जाएंगे। लोग बुराई करें और आप दुखी हो जाओ, लोग तारीफ करें और आप सुखी हो जाओ। मतलब आपके सुख दुख का स्विच लोगों के हाथ में है। कोशिश करें ये स्विच आपके हाथ में हो। अगर मन प्रसन्न है तो एक रोटी भी खास है, वरना दुखी मन के आगे छप्पन भोग भी बेस्वाद है। अकेले हो तो विचारों पर काबू रखो और सबके साथ हो तो जुबान पर काबू रखो। आज के ज़माने में ज़्यादा अच्छा होना भी एक गलती है। लोगों को लगता है कि आप दिखावा कर रहे हैं।